Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं poem जिसका नाम है Television, जो कि Roald Dahl के द्वारा लिखी गई है। सो, इस poem में जो पोइट है उन्होंने Television के द्वारा जो बच्चों पर इल इफेक्ट या फिर बैड इफेक्ट पड़ते हैं उनके बारे में बताया है। सो, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लाइन है the most important thing we have learn. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि हमने सीखी है so far as children are concerned is never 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 let them near your television set. कि काफ़ी समय के बाद अब हमें ये चीज़ सीखने को मिलती है कि हमें अपने बच्चों को क्या है टीवी के पास नहीं जाने देना चाहिए। और better still just don't install the idiotic idiotic thing at all. इससे भी इम्पोर्टेंट चीज़ यही थी कि जो टीवी है या फिर इस प्रकार की जो बुरी चीज़ है इसे इंस्टॉल ही नहीं किया जाना चाहिए था। तो यहाँ पर जो पोइट है वो Television के बारे में बताते हैं कि ये जो टीवी है वो बच्चों के लिए अच्छा नहीं है। अब ये जो चीज़ है ये इंस्टॉल तो हो चुकी है, यानी कि टीवी का आविष्कार तो हो चुका है, लेकिन जितना पॉसिबल हो सके उतना बच्चों को टीवी से दूर रखना चाहिए। In almost every house we have been and we have watched them gaping at the screen. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि आज इन प्रेजेंट में ऑलमोस्ट सभी घर में क्या है Television है, और हम देखते हैं कि जो बच्चे हैं वो क्या है कि सभी जो बच्चे हैं वो ज़्यादातर टीवी देखते रहते हैं। टीवी और बच्चों के बीच में जो गैप है वो बहुत ज़्यादा कम होता है। They loll and slop and lounge about and stare until their eyes pop out. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जो बच्चे हैं वो टीवी देखने में इतने ज़्यादा मग्ध हो जाते हैं कि उन्हें अपने आसपास का पता ही नहीं होता है कि वो किस तरीके से बैठे हैं। वो यानी कि एक अपनी ही सिचुएशन में बैठ जाते हैं, जैसा मन करता है वैसे बैठ जाते हैं और स्टेयर यानी कि टीवी की तरफ देखते रहते हैं। स्टेयर का मीन्स होता है घूरना, यानी कि जो बच्चे हैं वो टीवी को, आपने भी देखा होगा जब छोटे बच्चे कोई कार्टून वगैरह देख रहे होते हैं तो वो टीवी में पूरा क्या है मुग्ध हो जाते हैं, उसे घूरते रहते हैं। तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि बच्चे तब तक टीवी देखते रहते हैं जब तक कि उनकी जो आईज है पॉप आउट कि वो बाहर ना आ जाए। यानी कि यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि ज़्यादा टीवी देखने से क्या है कि बच्चों की आई साइट ख़राब हो जाती है। तो उसी के बारे में पोइट बताते हैं। Last week in some one place we saw a dozen eyeballs on the floor. Eyeballs यहाँ पर बच्चों के लिए आया है। तो जो पोइट है वो कहते हैं कि पिछले सप्ताह यानी कि एक सम वन प्लेस यानी कि किसी जगह पर वी सा हमने देखा बहुत सारे जो बच्चे हैं और दर्जन जो बच्चे थे वो फ्लोर पर बैठे टीवी देख रहे हैं। They sit वो बैठे हुए हैं and stare and stare and sit until they are hypnotise by it. और जो बच्चे हैं वो टीवी देखते ही रह रहे हैं, यानी कि वो टीवी को ही घूर रहे हैं और वो बैठे हुए हैं जब तक कि वो हिप्नोटाइज ना हो जाएं। हिप्नोटाइज में क्या होता है कि जो बच्चा होता है या कोई भी पर्सन जब वो हिप्नोटाइज हो जाता है तब सिर्फ वो उसी चीज़ के बारे में सोचता है, उसे अपने आसपास के बारे में कोई भी यानी कि सुध-बुध नहीं होती है। तो यही बात जो पोइट है वो बच्चों के लिए कहते हैं कि जब बच्चे टीवी देख रहे होते हैं तो उन्हें अपने आसपास क्या हो रहा है क्या नहीं, इसके बारे में कुछ भी नहीं पता होता है और वो बैठे ही रहते हैं। Until they are absolutely drunk, और वो इस तरीके से बैठे हैं जैसे कि वो ड्रंक हो, यानी कि जब कोई शराबी इंसान है वो शराब पीता है तो उसे अपने आसपास की सुध-बुध नहीं होती है, तो वैसा ही जब बच्चे टीवी देख रहे होते हैं उन्हें भी अपने आसपास की कोई सुध-बुध नहीं होती है। With all that shocking ghastly junk, तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि वो शॉकली यानी कि शॉकिंग है इस चीज़ को देखकर कि किस तरीके से जो बच्चे हैं वो टीवी में इतना ज़्यादा खोए रहते हैं। Oh yes we know it keep them still, तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि ठीक है, हम ये बात मानते हैं कि जो टीवी है इससे जो बच्चे हैं वो एक जगह पर बैठे रहते हैं। They don't climb out the window, और वो क्या है कि उछल कूद नहीं करते हैं। They never fight और किक और पंच, यानी कि यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि ठीक है, हम अगर पेरेंट्स के थ्रू देखें तो जो पेरेंट्स है वो क्या करते हैं कि वो टीवी चलाकर बच्चों को दे देते हैं, जिससे कि जो बच्चे हैं वो टीवी देखते रहें और थोड़े टाइम तक टिक कर बैठ जाएँ और पेरेंट्स को डिस्टर्ब ना करें। तो इससे क्या होता है कि ठीक है, यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि ठीक है, मैं इस बात से सहमत हूँ कि जो बच्चे हैं वो जब टीवी देखते हैं तो वो एक जगह पर बैठे रहते हैं, वो फाइट नहीं करते हैं, एक दूसरे से लड़ते नहीं हैं, उछल कूद नहीं करते हैं। And they leave you free to cook the lunch. इसके साथ ही यहाँ पर ये जो लाइन है वो पेरेंट्स के लिए कही गई है कि ये बात भी सही है कि इससे आपको थोड़ा समय मिल जाता है कि आप लंच के लिए खाना बना सकें। And wash the dishes in the sink, and आप यानी कि जो भी आपके काम वगैरह हैं आप वो क्या है कर पाते हो जब बच्चे टीवी देख रहे होते हैं। लेकिन यहाँ पर उन्होंने कहा है but did you ever stop to think, लेकिन क्या है कि कभी आपने ये चीज़ सोची है to wonder just exactly what this does to your beloved tot. Tot यहाँ पर बच्चों के लिए आया है, तो उन्होंने कहा है कि ठीक है, जब आप बच्चों को टीवी देखने के लिए कहते हो, यानी कि टीवी से जब आप बच्चों को जोड़ रहे हो तो आपको एक खाली टाइम मिल जाता है अपने काम करने का, लेकिन क्या कभी आपने ये चीज़ सोची है, did you ever stop to think कि आप इसे किस तरीके से रोक पाओगे, यानी कि अगर बच्चे को टीवी देखने की लत लग जाए या फिर आदत पड़ जाए तो आप इसे किस तरीके से रोकोगे। To wonder just exactly what this, यानी कि आपने कभी सोचा है कि आप ये किस तरीके से अपने बिलव्ड यानी कि जो बच्चा है वो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है और आप उससे ही क्या है एक गलत आदत डलवा रहे हो। It rot the sense in the head and it kill imagination dead. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जब बच्चा टीवी देखता है तो इससे क्या होता है कि उसके जो सेंसेस है, उसकी जो समझ है वो कहीं ना कहीं रोट यानी कि बास यानी कि ख़राब सी हो जाती है, पुरानी हो जाती है। इट किल इमेजिनेशन डेड, इसके साथ ही जो बच्चे की इमेजिनेशन पावर है वो भी क्या है, ख़त्म हो जाती है। तो जो टीवी की आदत है वो कहीं ना कहीं बच्चे की इमेजिनेशन पावर को किल कर देता है। यानी कि अगर बच्चे टीवी देखते रहेंगे फ्री, यानी कि इस तरीके से क्या कि उनका ध्यान है जो वो एक जगह पर है। अगर बच्चे फ्री बैठते हैं तो वो कोई ना कोई चीज़ को इमेजिनेशन करेंगे। जब हम इमेजिन करते हैं तो क्या होता है कि हमारे दिमाग में नए नए थॉट्स आते हैं, जिससे क्या है कि एक इंसान का डेवलपमेंट होता है। लेकिन अगर जो बच्चे हैं वो अपना पूरा ध्यान टीवी में ही लगाए रखेंगे तो वो क्या है कि किसी और बात के बारे में नहीं सोचेंगे, जिससे कि उनकी जो इमेजिनेशन पावर है वो भी कम होती जाएगी। It clog and clutter the mind, it make a child so dull and blind. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि इस तरीके की यानी कि टीवी देखने की जो आदत है इससे कहीं ना कहीं बच्चे को लॉस हो रहा है। जो बच्चा है वो डल बनता जा रहा है, यानी कि जो बच्चे की बुद्धि यानी कि उसकी जो इंटेलिजेंस है उसका कभी भी डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा इस तरीके से। एंड ब्लाइंड, एक यहाँ पर ब्लाइंड्स के दो मीन्स बनते हैं। एक कि बच्चा जब सारा टाइम टीवी देखेगा तो उसकी आई साइट है जो वो वीक हो जाएगी। सेकंड ब्लाइंड यानी कि बच्चे की जो डेवलपमेंट की जो पावर है वो विकसित नहीं हो पाएगी। He can no longer understand a fantasy a fairy land. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जब बच्चा टीवी देखता है तो उसकी जो इमेजिनेशन पावर है वो कभी भी डेवलप नहीं हो पाएगी, जिसके कारण वो लंबे समय तक समझ नहीं सकेगा, कल्पनाएं, फैंटेसी क्या होता है, फेरी लैंड के बारे में नहीं समझ सकेगा। His brain become as soft as cheese, यानी कि उसका जो माइंड है वो बहुत ज़्यादा क्या है, सॉफ्ट हो जाएगा, और ये इतना ही सॉफ्ट हो जाएगा जितना कि चीज़ यानी कि पनीर। तो यहाँ पर सिमिल जो लिटरेरी टर्म है उसका यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि जब बच्चा टीवी देखता रहता है तो इससे क्या होगा कि बच्चे को कोई एफर्ट तो करना ही नहीं पड़ता है, वो तो सिर्फ टीवी देख रहा है। लेकिन अगर बच्चे को इमेजिनेशन करनी पड़ती है तो कहीं ना कहीं उसे एफर्ट करना पड़ेगा, तो उसे अपने माइंड पर क्या है, जोर देना पड़ता है। तो क्या होता है कि टीवी की आदत बच्चे को ऐसी पड़ जाती है कि वो अपने माइंड पर जोर ही नहीं देना चाहता। His power of thinking rust and freeze. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि टीवी देखने से बच्चे की ऐसी आदत पड़ जाती है कि उसकी जो पावर है यानी कि उसकी जो सोचने समझने की पावर है उसे क्या है, जंग लग जाती है, यानी कि फ्रीज, वो फ्रीज हो जाती है, कि उसकी जो थिंकिंग की पावर है वो कहीं ना कहीं ख़त्म होने लग जाती है या फिर कम हो जाती है। He can not think, he only sees. तो जो बच्चा है वो ज़्यादा सोचेगा नहीं, वो सिर्फ देखेगा। यानी कि जो बच्चा है जब उसे पता है कि उसे टीवी देखना है, उसकी आदत पड़ चुकी है, तो वो कोई और काम करेगा ही नहीं।
All right you will cry, all right you will say, but if we take the set away we shall we do to entertain our darling childrens. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं, यानी कि ये सारी जो लाइंस हैं वो पेरेंट्स के अकॉर्डिंग कहते हैं कि ठीक है, मैं समझ सकता हूँ आप लोग ये कहोगे कि अगर हम बच्चों को टीवी ना दिखाएँ, टीवी से दूर रखें, तो हम किस तरीके से अपने बच्चों को एंटरटेन करें। प्लीज़ एक्सप्लेन, यानी कि यहाँ पर जो पोइट है वो पेरेंट्स के थ्रू सोच रहे हैं कि जब पेरेंट्स उन्हें ये बात कहेंगे कि अगर आप कह रहे हो कि टीवी से दूर रखो तो बच्चों को किस तरीके से एंटरटेन किया जाएगा, यानी कि अगर बच्चे बोर हो रहे होंगे तो उनका मन कैसे बहलाएं। We all answer this by asking you what used our darling ones to do, how used they keep themselves contented before this monster was invented. तो यहाँ पर जो पॉइंट है वो कहते हैं कि आपका ये जो क्वेश्चन का आंसर है वो मैं कब दूंगा, जब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ। यानी कि यहाँ पर जो पॉइंट है वो पेरेंट्स से क्वेश्चन पूछते हैं कि ठीक है आप मुझे ये बताओ कि पहले यानी कि बच्चे क्या करते थे जब ये Television नहीं आया था। चलो आज तो Television है, मोबाइल वगैरह है, तो बच्चे हैं जो ये, इस ये सब चीज़ों का यूज़ करते हैं और अपना एंटरटेनमेंट करते हैं। लेकिन जब Television जैसी मॉन्स्टर, यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने Television को मॉन्स्टर कहा है, जब Television का इन्वेंशन नहीं हुआ था तब बच्चे क्या करते थे, यानी कि किस तरीके से अपना टाइम स्पेंड करते थे। Have you forgotten, क्या आप भूल चुके हो? Don't you know, या फिर आपको पता ही नहीं है। Well they well we will say it very loud and slow. तो ठीक है, यहाँ पर हम कह सकते हैं दे यूज टू, यहाँ पर जो पोइट है वो बोलते हैं जोर जोर से और आराम से। They use to read, they had read and read and read and read and then proceed. कि यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जब टीवी नहीं थे तो बच्चे पढ़ा करते थे, वो पढ़ते ही रहते थे, पढ़ते ही रहते थे, यानी कि इंसान की आधी से ज़्यादा ज़िंदगी है जो वो पढ़ने में ही निकल जाती थी। इसके बाद लिखा हुआ है एंड रीड then proceed, और इस तरीके से जो बच्चे हैं वो क्या है ज़्यादातर पढ़ते रहते थे। टू रीड सम मोर, यानी कि वो क्या है कि कुछ ना कुछ अलग पढ़ते रहते थे। ग्रेट स्कॉच, ग्रेट जोक और one half their lives was reading book, तो उनकी आधी से ज़्यादा ज़िंदगी क्या है बुक्स पढ़ने में ही निकल जाती थी। The nursery shelf held book lore, book cluster cluttered up the nursery floor and in the bedroom by the bed more books were waiting to be read. तो यहाँ पर जो पोइट है वो कहते हैं कि जो बच्चे हैं वो बुक्स पढ़ते रहते थे, इवन उनकी जो शेल्फ्स वगैरह होती थी वहाँ पर भी क्या है बहुत सारी बुक्स होती थी। इसके साथ ही जो नर्सरी फ्लोर है वहाँ पर भी बुक्स ही यानी कि बिखरी हुई रहती थी। उनके बेडरूम में, उनके बेड पर बुक्स ही बुक्स फैली रहती थी और बहुत सारी ऐसी बुक्स थी जो कि वेट में रहती थी कि इन्हें भी पढ़ा जाना चाहिए, यानी कि जो बच्चे हैं वो सारा टाइम क्या है बुक्स ही पढ़ते रहते थे। तो यहाँ पर जो बच्चे हैं वो कुछ बुक्स पढ़ लेते थे, कुछ रह जाती थी जो कि अभी वेटिंग में थी कि हाँ भाई इन बुक्स को भी पढ़ना है।
आगे लिखा हुआ है such wondrous fine fantastic tales. यहाँ पर टेल्स का मीन्स होता है कहानियाँ, और ड्रैगन, यहाँ यहाँ पर जितने भी यहाँ वर्ड्स लिखे हुए हैं, क्वींस, वेल्स, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये सब यानी कि वैरायटी बताई गई है कि बुक्स में भी बहुत सारे क्या हैं अलग अलग टॉपिक्स होते हैं, सभी बच्चों के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग क्या है टॉपिक्स होते हैं। कुछ बच्चों को यानी कि टेल्स कहानियाँ पढ़ने में शौक होता है, कुछ बच्चों को यानी कि यहाँ पर एनिमल्स की जो स्टोरीज़ हैं उन्हें पढ़ने में, कुछ को नेचर्स के बारे में, कुछ को सेलिंग शिप्स के बारे में, कुछ को एलिफेंट दैट मीन्स एनिमल्स वगैरह के बारे में पढ़ने में मज़ा आता है। तो यहाँ पर जो पोइट है उन्होंने बताया है कि बहुत सारी बुक्स होती हैं, उनमें बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं, बहुत सारे टॉपिक से रिलेटेड होती हैं, जिन्हें बच्चे पढ़ सकते हैं अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। सो होपफुली आपको यहाँ तक poem समझ में आ गई होगी। ये poem बहुत ज़्यादा लेंथी है, इसीलिए इसके टू पार्ट्स किए गए हैं एंड जो नेक्स्ट पार्ट है वो आपको अगली वीडियो में प्रोवाइड करवाया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.